नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका tc Tailor चैनल में। दोस्तों इस video में हम आपको बताएंगे कि अगर आपकी ये silai machine, बड़ी मशीन यानी कि ये अगर आपकी niche ka dhaga काट देती है बार बार, यानी कि आप चलाते हैं उतारते समय भी niche ka dhaga काटती है, या फिर आपकी कपड़े पे बीच में ही niche ka dhaga काटती है, यानी कि बार बार niche ka dhaga काट रही है, ऊपर का नहीं काट रही है, तो आप इसको कैसे सही करें। सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि ये जो मशीन है ये niche ka dhaga काटती क्यों है और कहाँ से काटती है, ये हम आपको दिखाएंगे और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा इसको सही कैसे करना है। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। video को पूरा देखिएगा और अच्छा लगे शेयर ज़रूर करें और चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन आल पे ज़रूर क्लिक कर लें। तो दोस्तों जैसे कि मैं आपको बता दूं कि जैसे कि मशीन जब चलाओ, अब जैसे कि आपने उतारी तो वो niche ka dhaga आपने देखा कि कतर दिया उसने, तो एक तो ये प्रॉब्लम होती है, जैसे उतारो उसके बाद ये धागे को मतलब छांट देती है niche के धागे को। एक चीज़ क्या है कि आपको बीच में से ही मतलब तोड़ रही है धागा, सिलाई लगा रहे हैं इस तरीके से, तो ये niche ka dhaga ऊपर का तो चल रहा है लेकिन niche ka dhaga तोड़ रही है, मतलब काट देती है। तो इसको आप सबसे पहले हम आपको ये बताएंगे कि ये धागा काटती कहाँ से है, क्योंकि niche का काट रही है ना, अब डिब्बी डिब्बी से तो काट नहीं रही है, मतलब डिब्बी वो तो ठीक होती है, आप ये जो डिब्बी है इससे नहीं काटती है, ये ठीक होती है। लेकिन सवाल ये है फिर काटती कहाँ से, क्योंकि ऊपर का धागा काटती है तो बहुत लोगों को लगता है सुई से काट रही है या फिर और कहीं से काट रही है, तो वो उसको देखते हैं। लेकिन जब niche ka dhaga काटती है तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो ऐसे में हम आपको बताएंगे काटती कहाँ से है। तो देखिए धागा जो है वो दो जगह से नीचे की मशीन काटती है। अब वो कौन कौन से हैं वो मैं आपको बता दूं। तो सबसे पहले तो देखिए इसको बूट को हम हटा देते हैं ताकि आपको दिखे साफ। ओके, ये हमने हटा दिया। अब देखिए इसको डिब्बी को लगाते हैं। अब ये बॉबिन निकल आई। अब ये जो धागा है इसमें देखिए ये इसमें रगड़ता है पटरी के सुराख में। देखिए पटरी के सुराख में रगड़ रहा है ना, होता क्या है जब आपकी सुई टूटती है तो इसके किनारे किनारे जो है या फिर इसके अंदर जैसे सुई टूटती है तो इसके किनारे पे जस्ट लड़ती है सुई, तो उससे क्या होता है एक धार सी बन जाती है पटरी में। तो ऐसे में क्या होता है कि पहली चीज़ तो ये हुई, एक तो ये आपकी पटरी से धागा काट देती है नीचे का, पटरी से नीचे का भी काटती है और ऊपर का भी काटती है, दोन, दोनों जगह से दोनों मतलब काट देती है, चाहे ऊपर की भी काट सकती है नीचे भी काट सकती है। अब मैं आपको बताता हूँ कि दूसरी जगह कौन सी है, फिर मैं आपको बताऊंगा इनको सही कैसे करना है। तो पहली चीज़ तो ये हो गई, एक तो आपकी पटरी से niche ka dhaga काट देती है। अगर आप यहाँ पर धार होगी और हम इसको हल्के से ऐसे खींचेंगे या फिर ऐसे ऐसे हल्का सा करेंगे तो ये रगड़ के टूट जाएगा धागा। पहली चीज़ यहाँ से तोड़ती है। अब मैं आपको दिखाता हूँ दूसरी जगह। देखिए दूसरी जगह होती है ये आपका स्टॉपर, ये अब होता क्या है यहाँ से मैं आपको बता देता हूँ।
जैसे कि यहाँ से जब आपका धागा निकलता है तो यहाँ पर एक धार सी बन जाती है, धागा यहाँ से ही निकलता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ निकाल के धागा। जैसे कि इस पहिए को हम घुमाते हैं, ये देखिए, जैसे कि ये देखिए, ये हमारा धागा जो है हम ऊपर जब करते हैं, ये देखिए हमने ऊपर इसको खींच लिया, तो देखिए यहाँ पर जो है हमने इसको खींचा तो ये धागा है यहाँ से ही इसका निकलता है, है ना। तो ऐसे में क्या होता है, यहाँ पर एक धार सी बन जाती है, क्योंकि यहाँ से अब हमेशा निकलता है, मतलब आप सिलाई लगाएंगे यहाँ से ही धागा निकलता है। तो जब इस टापर में आपके धार बन जाती है तो जो है ये बोबिन का धागा यहाँ से रगड़, जैसे कि ये बार बार जिस चीज़ से धागा निकलेगा तो वहाँ पर एक मतलब निशान था बन जाएगा, धीरे धीरे वहाँ पर एक धार सी बन जाती है। तो ऐसे में क्या होता है कि वहाँ से आपका जो धागा है वो छीलना शुरू कर देती है मशीन। तो जैसे कि इसकी जो रगड़ है, जैसे हम टाँका लेते हैं तो ये बार बार जो है हमारा, ये देखिए, मतलब जब भी हम टाँका लेंगे तो यहाँ से ही ये निकलती है। अब इसमें जो है, इसमें हो जाती है धार, तो इसकी वजह से तोड़ता है धागा। और एक चीज़, एक रीज़न और भी होता है, स्टॉपर बिल्कुल चिपका हुआ अगर आपका है इसमें बिल्कुल कटोरी में, जैसे सांक नहीं है बिल्कुल भी, तो उसमें जो धार बन जाती है तो उसके बाद धागा काटना शुरू कर देती है। अगर इसमें थोड़ी सी प्ले है स्टॉपर में बीच में इसके और इसका गैप, तो ये धागा नहीं जल्दी काटती है। तो अब इसको सही कैसे करना है वो मैं आपको सिंपल सा बता देता हूँ। पहली चीज़ स्टॉपर से बताता हूँ। तो यहाँ से हम डिब्बी को निकाल देते हैं। देखिए स्टॉपर जब आप खोलेंगे तो शटल आपका नहीं खुलेगा, अंदर की कटोरी है इसको रोकता है सिर्फ स्टॉपर। तो ये देखिए ये हमने निकाल लिया। अब जो धागा है ये देखिए, ये जो रगड़ दिख रही है हल्की सी इसमें बनी है, क्योंकि ये नया है, अभी जल्दी का है। तो आप देखेंगे कि इधर साइड में आपकी रगड़ बनेगी, यहाँ पर कोने पे, इधर जो कोने होते हैं ये कट जाते हैं और यहाँ पर ही धार बन जाती है। तो ऐसे में आप दो काम कर सकते हैं। तो पहला तो ये है कि आप स्टॉपर नया ला के डाल सकते हैं, झंझट ख़त्म। स्टॉपर नया लाने में क्या होता है, ये थोड़ा सा ओवर होता है, इसको घिसना पड़ता है। दूसरी चीज़ क्या कर सकते हैं आप, इसकी धार को ख़त्म कर सकते हैं। इसकी धार को ख़त्म करने के लिए आपको दो चीज़ें चाहिए। एक तो जो पुट्टी छुटाने वाला रेगमाल होता है आप उसको ले सकते हैं, या फिर आप रेगमाल ले सकते हैं जो बिल्कुल महीन हो। महीन हो अगर उसके जो ये ज़्यादा अगर हैं हार्ट तो उनको आपको थोड़ा सा घिस देना है ताकि ये थोड़ा सा चिकना हो जाए, क्योंकि अगर खुरखुरा इस्तेमाल करेंगे तो यहाँ पर और ज़्यादा खुरखुरापन हो जाएगा और फिर आपकी और मतलब सही नहीं होगी मशीन। तो इसलिए आपको चिकना चाहिए बिल्कुल यहाँ पर, मतलब धार ख़त्म हो जाए और चिकना यहाँ पर हो जाए ताकि धागा निकले तो तुरंत ही वहाँ पर कटे नहीं।
इस तरीके से यहाँ पर, मतलब इस तरीके से घिस लेना है। घिस के मतलब धार को बिल्कुल ख़त्म कर देना है, चिकना कर लेना है। और इधर साइड में भी देखिए हम कम कर रहे हैं क्योंकि मेरे में धार है नहीं। अगर आप में जितनी भी हो बिल्कुल उसको बिल्कुल ही चिकना करके अच्छे से उसको जहाँ पर आप उंगली से देखें खुरखुरापन लगे आपको, चिकना ना हो बिल्कुल या दिखने से भी, तो वहाँ पर आप तुरंत ही उसको रेगमाल लगा के अच्छे से साफ़ कर लें। जब चिकना हो जाए बिल्कुल, देखिए चिकना होने के बाद फिर आपको क्या करना है, अब जैसे ये कटोरी अभी ये तो आपकी घूम जाएगी, लेकिन ये जो हिस्सा है ये वाला ये इसी में लगेगा, तो इसको आपको ऐसा करके रख के इसमें लगा लेना है। और ये पेंच, अब इसको बांधना कहाँ पे, सेंटर इसका, तो तो देखिए ये जो ये जो दिखता है ये हिस्सा है ना, इसको आपको मशीन को चलाना है और सुई को नीचे करना है। ये सुई जो है बीचों बीच में आना चाहिए इसके, तो हमको क्या करना है, देखिए बीच में नहीं है, इसको हम थोड़ा सा और ऊपर बढ़ाएंगे स्टॉपर को। अब आ गए बीचों बीच में। उसके बाद आपको टाइट कर देना है। इससे टाँका आपका ख़राब नहीं होगा, जब फुंदी देने लगती नीचे वो चीज़ नहीं आएगी बिल्कुल। तो यहाँ से अब धागा आपकी बिल्कुल भी नहीं काटेगी, यहाँ से अगर प्रॉब्लम है नीचे का धागा। दूसरी चीज़, एक चीज़ और भी देख सकते हैं, यहाँ पर ये जो नोक दिख रही है यहाँ पर भी शटल में देख सकते हैं, अगर यहाँ पर खुरखुरापन हो तो इसको बिल्कुल चिकना कर लें। वैसे यहाँ पर धागा जब काटती है जब आपका ऊपर का धागा गड़बड़ हो, तो ये शटल से यहाँ से काटती है, नीचे का धागा नहीं काटती यहाँ से, तो इसलिए मैं आपको यहाँ से बता नहीं रहा हूँ। लेकिन यहाँ पर अगर आप देख लें फिर भी अगर हो यहाँ पर खुरखुरापन या फिर धार वगैरह इस नोक पे, तो आपको अच्छे से इसको साफ़ कर लेना, घिसना नहीं है बहुत ज़्यादा, इसको बिल्कुल साफ़ कर लेना, कहने का मतलब धार ना बचे। तो यहाँ पर जो है अब हम इसको पटरी को खोलते हैं, यही चीज़ आपको इसमें करना है, पर करना कैसे वो मैं आपको एक मिनट बता देता हूँ। अब इसके अंदर आपका रेगमाल तो जाएगा नहीं, इसको सही निक-, सही कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। कि ये वाली जो है ये देखिए धार है, है ना, जब धार इसमें होगी कैंची में तभी ये यहाँ से साफ़ होगी। तो जी ये, ये लोहा जो है बिल्कुल गोल हो जाएगा, बीच की जो गुलाई है बिल्कुल भी, और इधर साइड से और इधर साइड से। जैसे हम ये आपको एक डेमो दिखा रहा हूँ क्योंकि इसमें तो धार है नहीं, ये तो नई पटरी हमने लगाई है।
तो यहाँ पर आपको अच्छे से इसको साफ़ कर लेना, देख लेना अच्छे से, जब अंदर को बिल्कुल आप देखेंगे कटापिटी होगी। अब देखिए, देखिए इससे कपड़ा काट के देखते हैं कट रहा है या नहीं। ये देखिए कट रहा है। इसको अच्छे से साफ़ कर लेना है। अब उसके बाद पहली चीज़ तो ये हो गई, दूसरी चीज़ अगर फिर उसके बाद आपको घिसना है इसको, तो आप कैसे घिसेंगे, ये देखिए ये नोक बन गई हमारी, है ना। पतला वाला ले रेगमाल लेंगे तो अच्छे से नोक बनेगी। और उसके बाद इसमें लगाना है और यहाँ पर साफ़ कर लेना है इधर तक। इसको खूब अच्छे से साफ़ करें थोड़ी देर तक। तो ये साफ़ हो जाएगी। तो ऊपर ऊपर साइड में फिर आपको हल्के से रेग, रेग इसको चला के साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद फिर आपको ये देख लेना है कि धार वगैरह बिल्कुल साफ़ हो गई अच्छे से। उसके बाद बांध देना है। इसको बांधने के बाद फिर इसमें मशीन में जहाँ पर स्टॉपर बांधा है, जहाँ से धागा निकलता वहाँ पर आपको ऑयल डालना है और शटल में ऑयल डालना है, पूरी मशीन में ऑयल डाल के फिर चलाना है। फिर देखिएगा आपकी मशीन जो है वो धागा बिल्कुल भी नहीं काटेगी। अब देखिए हम बूट को लगा देते हैं। उसके बाद आपकी मशीन जो है वो धागा बिल्कुल भी कभी नहीं काटेगी। इस तरीके से आप सही कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।